प्रमे 9, कथन, वृत्य के एक ही खंड में बने कोण आपस में बराबर होते हैं? बच्चो, हमने वृत्य खंड के बारे में पढ़ा है वृत्य खंड याने कि वृत्य की परिधी पर जब हम कोई दो बिंदू लेते हैं तो वे दो बिंदू वृत्य की परिधी को दो खंडों में बाट देते हैं जैसे हमने यहाँ पर A और B ये दो बिंदू लिये हैं तो हमें यहाँ पर दो खंड मिलेंगे कौन से एक A B और दूसरा B अब वृत्य का एक गुंधर्म ये है कि वृत्य की किसी जीवा द्वारा उसके किसी एक खंड में जब हम कितने भी कोण बना ले उन सभी कोणों की माप आपस में समान होती है तो चलिए इसे भी हम करके देखते हैं इसके लिए ये देखिए ये जो A B आपके पास दो लेते हैं और उसके बाद हम बनाएंगे इन से कोण ये देखिए ये बन गई जीवा और हम यहां पर इसके द्वारा ये जो एक खंड हमें दिख रहा है यहां पर कोई भी दो बिंदु लेकर वहां कोण बनाकर यह चेक करेंगे कि क्या वे आपस में समान है तो इसके लिए ह हम यहां पर बिंदु C के साथ फसा लेते हैं चलिए इसे भी देखिए यह हमने पहले भी किया है यह हो गया हमारा बिंदु C और इसी प्रकार बिंदु D चांदे के साथ हम ले लेते हैं कहीं भी आप प्रुति की परिदी पर दो बिंदु ले सकते हैं बस बात यह है कि आपको उसे किसी एक ही खड में लेना है और ऐसे दो ही नहीं आप बहुत से बिंदु लेकर यह आप चेक कर सकते हैं चलिए अब हम कोड बना लेते हैं तो यह देखिए यह एक कोड यहाँ पर हम ऐसे बना लेंगे और उसके बाद यह एक कोड बन जाएगा इस प्रकार से यह देखिए यह दोनों कोड हमें प्राप्त हो गए और अब हमें करना है इन कोड का बापन तो इसके लिए फिर से हमें क्या करना पड़ेगा आधार रेखा को इस तरह से इसपे सेट करना पड़ेगा कि आधार रेखा दागे के समनांतर हो जाए और यह देखिए यह कितना यह मिल रहा है पचास अंश और अब हम इसे भी माप लेते हैं क्या यह भी पचास अंश है यह देखे इसको हम अच्छे तर से खीच लें और फिर देखें तो यह आधा देखा को इसके सामनांतर कर लिजिए और अब देख रहे हैं यह भी आ रहा है 50ंश यानिकि इस एक ही खंड में जो हमने दो बिंदों पर AB जीवा द्वारा कौड बनाया तो उनका माप हमें समान मिला बिल्कुल ऐसे ही आप और भी इस खंड में जितने भी कोड बनाएंगे या फिर इस जीवा के इस तरफ आप जितने भी कोड बनाएंगे उनके माप आपको सदैव समान मिलेंगे चलिए अब इस क्रिया कलाप का आप तारकिक सत्यापन देखें